Hello and welcome to Thikana, मैं हूं खुशबू हजारे। कोरोना लॉकडाउन के चलते आगे से आगे जब लॉकडाउन एक्सटेंड होता जा रहा है, ऐसे में बॉलीवुड की फिल्में रिलीज की डेट के लिए तरस चुकी है। akshay kumar की एक फिल्म सूर्यवंशी, जिसका ट्रेलर रिलीज हो गया था, वो अटक गई है और अब akshay kumar की एक और फिल्म laxmi bomb भी अटकी हुई है। साथ ही सलमान खान की राधे की भी रिलीज डेट नजदीक आ रही है। वह जहां सलमान खान की राधे कब और कैसे रिलीज होगी इसकी कोई खबर नहीं, वहीं अब इस कोरोना के चलते akshay kumar ने एक बार फिर से बाजी मार ली है और उनकी फिल्म laxmi bomb कब और कैसे रिलीज होगी इसकी कंफर्म खबर आ चुकी है। तो चलिए जानते हैं bollywood right now में कि laxmi bomb कब रिलीज होगी। पूरी दुनिया कोरोना के प्रॉब्लम से जूझ रही है। इस कोरोना ने हर एक सेक्टर को इफेक्ट किया है। बॉलीवुड में बड़ी-बड़ी फिल्में रुक गई है, जहां एक तरफ गंगूबाई के सेट से संजय लीला भंसाली को बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है, वहीं akshay kumar की फिल्म सूर्यवंशी का तो ट्रेलर भी रिलीज हो गया, लेकिन लोग वो फिल्म नहीं देख पाए। ऐसे में 22 मई 2020 वो डेट थी जब बॉक्स ऑफिस पर दो बड़े सुपरस्टार्स भिड़ने वाले थे, एक akshay kumar जिनकी laxmi bomb आने वाली थी और दूसरे सलमान खान जिनकी राधे आने वाली थी। जहां सलमान खान की राधे से रिलेटेड बहुत कुछ खबरें आ गई है कि सलमान खान अपनी राधे फिल्म को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज करने की बात सोच रहे हैं, लेकिन जो प्राइस उन्होंने कोट की है 250 करोड़ रुपए, वो प्राइस उन्हें नहीं मिल रही है। वहीं बात करें अगर akshay kumar की फिल्म laxmi bomb की, जिसको वो खुद प्रोड्यूस भी कर रहे हैं, साथ ही उनके साथ में तुषार कपूर ने भी इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है। इस फिल्म में akshay kumar की एक्ट्रेस है कियारा आडवाणी, तुषार कपूर भी इस फिल्म में है, साथ ही शरद केलकर भी इस फिल्म का हिस्सा है। ये फिल्म एक साउथ की फिल्म का रीमेक है और ये फिल्म हॉरर कॉमेडी है। इस फिल्म में akshay kumar वो किरदार निभाते हैं जिसमें एक आदमी को एक ट्रांसजेंडर भूत लग जाता है और उसके बाद जो वो हरकतें करता है उससे डर भी लगता है थोड़ा और हंसी भी आती है। पिछले साल ही akshay kumar ने laxmi bomb की शूटिंग खत्म कर दी थी और फरवरी तक तो इस फिल्म का पैच वर्क भी कंप्लीट हो गया था। उसके बाद इस फिल्म का पोस्ट प्रोडक्शन का काम शुरू हो गया था, लेकिन कोरोना लॉकडाउन के चलते थोड़ी सी डिले हो गई। ऐसे में फिल्म मेकर्स ने कोशिश की कि इस फिल्म का काम घर से ही पूरा किया जाए और अब कहा जा रहा है कि जून तक laxmi bomb का पोस्ट प्रोडक्शन का काम भी खत्म हो जाएगा और ये फिल्म रिलीज के लिए तैयार हो जाएगी। और अब सोर्सेस की कंफर्म खबर है कि डिज्नी हॉटस्टार जो है वो akshay kumar की फिल्म laxmi bomb को अपने ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज करने के लिए तैयार है।
हॉटस्टार ने अक्षय कुमार को इंश्योर किया है कि उनकी रीच बहुत अच्छी है इंडिया में, छोटे-छोटे गांव तक डिज्नी हॉटस्टार की रीच है। यही कारण है कि उन्होंने अक्षय कुमार को कन्विंस कर लिया है कि वो अपनी फिल्म laxmi bomb को हॉटस्टार के साथ ही रिलीज करे। कहा जाता है कि इस फिल्म के पोस्ट प्रोडक्शन से ही हॉटस्टार laxmi bomb के साथ जुड़ गया था और अब इस फिल्म को जल्दी से जल्दी ख़त्म किया जा रहा है ताकि जून के महीने में इस फिल्म को रिलीज़ किया जाए। वेल, ये बात कंफर्म हो गई है कि जून तक laxmi bomb ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ हो जाएगी। वहीं अभी तक इस फिल्म की रिलीज़ डेट क्या होगी ये अभी तक अनाउंस नहीं हुई है। अक्षय कुमार ने बहुत ही सोच समझ के अपनी इस फिल्म को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज करने का डिसीजन लिया है। वेल, जिस तरह से माहौल चल रहा है, लॉकडाउन आगे से आगे बढ़ रहा है, हम लॉकडाउन के थर्ड फेज में आ चुके हैं और आगे ये कितना चलेगा इस पर भी कुछ कहा नहीं जा सकता है। और अगर थोड़ी रियायत भी मिली तो वो सिर्फ ज़रूरी कामों के लिए मिलेगी। मॉल्स, मल्टीप्लेक्सेस ये वो आखिरी चीज़ें होंगी जिनको सरकार शुरू करने की परमिशन लेगी। ऐसे में माना जा रहा है कि सितंबर तक ही थिएटर्स स्टार्ट हो पाएंगे। यही कारण है कि अक्षय कुमार ने सारे प्रॉज एंड कॉन्स को सोचते हुए अपनी इस फिल्म को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज करने का डिसीजन लिया है। ये वो टाइम है जब पूरी दुनिया अपने घर से ही काम कर रही है। सभी बड़े-बड़े ऑफिसेस ने महीनों तक घर से काम करने के इंस्ट्रक्शंस दे दिए हैं। ऐसे में लोगों के एंटरटेनमेंट का साधन है इंटरनेट और ओटीटी प्लेटफॉर्म्स ही। और अब इसी अपॉर्चुनिटी को एनकैश करते हुए अक्षय कुमार ने ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को ही बड़ी अपॉर्चुनिटी माना है इस कोरोना लॉकडाउन के चलते। bollywood right now में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। देखते रहिए thikana.